Hello friend, welcome to my channel Tanu ki recipe. आज की हमारी रेसिपी है ना नाश्ता रेसिपी, जो कि बहुत क्रिस्पी बनने वाला, बहुत ही टेस्टी, एकदम न्यू नाश्ता है। आपने इससे पहले ये वाला नाश्ता कभी खाया नहीं होगा, एक बार ज़रूर ट्राई करना। आपको ये नाश्ता ना बहुत पसंद आने वाला, बहुत कम इंग्रेडिएंट में ये बनकर रेडी हो जाता है। और गर्मियों का टाइम चल रहा है तो एकदम झटपट से लगता है ना कि जाओ किचन में जल्दी से नाश्ता बनकर रेडी हो जाए, वो वाला ये नाश्ता है और बहुत जल्दी ये बनकर रेडी हो जाता है। चलिए बनाना शुरू करते हैं नाश्ते को। इधर हमने ब्रेड ले लिए, हमें ज़्यादा ब्रेड की ज़रूरत नहीं है इसमें, तीन तीन ब्रेड या दो ब्रेड हो गए उनसे ही काम चल जाता है। ब्रेड को हमें तोड़ लेना है, उसके बाद हमने मिक्सर जार ले लिया है, इसमें डाल देंगे और हमें ना ब्रेड क्रम्स बनाकर इसका रेडी कर लेना है। जैसे नाश्ता बनाते हो झटपट ऐसा लगता है ब्रेड क्रम्स बना रखा हो ना डिब्बे में तो एकदम से रेसिपी बनाने में ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता और झटपट से ही मॉर्निंग में नाश्ता बनकर रेडी हो जाता है। इसलिए हमने थोड़ा सा ज़्यादा बनाया है, इसको हम स्टोर करके रख लेंगे, ये ख़राब भी नहीं होता है। और अभी इधर हमने बॉयल किए आलू लिए हैं, मीडियम साइज़ के आलू लिए हमने छः से सात। इनको हमें क्या करना है, तोड़ लेना है। इस तरीके से हम इनको मैश कर लेंगे अच्छे से। आलू ठंडे ही हैं, इनको हमने अच्छे से मैश कर लिया है। और इधर हम डालेंगे ग्रीन चिली दो से तीन बारीक कटी हुई। इधर हम रेड चिली फ्लेक्स डालेंगे, आधी चम्मच नमक डाल देंगे। नमक आप टेस्ट अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हो। इधर हमने धनिया का पाउडर लिया है आधी चम्मच। इधर हमने कुटा हुआ जीरा लिया है, इसको डाल दें, इससे ना बहुत अच्छा टेस्ट आने वाला है नाश्ते में। इधर हमने फ्रेश हरा धनिया लिया है बारीक कटा हुआ। इधर हमने मैदा लिए, आप चावल का आटा या फिर मैदा ले सकते हो। तीन से चार चम्मच इसमें हम मैदा डाल देंगे। और इधर हमने ब्रेड क्रम्स जो बना के रखा था ना, इसको डाल देंगे इसमें तीन से चार चम्मच। और इनको सारी चीज़ों को ना हमें अच्छे से मिक्स कर देना। ज़्यादा मसाले की इनमें बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है, क्योंकि ज़्यादा इसमें नाश्ते का मसाले वाला हम नाश्ता नहीं बनाने वाले हैं। थोड़ा सा हम ऑयल इसमें डाल के अच्छे से मिक्स कर लें, क्योंकि हाथों में चिपके ना ये पेस्ट, इसलिए। पेस्ट हमारा बनकर रेडी हो गया है। और उसके बाद हम क्या करेंगे, ये इधर जैसे ना बॉल्स बनाते हैं नींबू आकार जितनी बड़ी बड़ी हम इस तरीके से बॉल्स लेंगे। और जैसे आलू की टिक्की वगैरह हम बनाते हैं ना, उस तरीके से ये नाश्ता हम बनाने वाले हैं, एकदम डिफरेंट तरीके से राउंड शेप में इस तरीके से बनाकर इसका रेडी कर देंगे नाश्ते को। और इधर हमने ब्रेड क्रम्स लिया है और इसमें हम डिप कर देंगे अच्छे से। सारे नाश्ते को हम इसी तरीके से सेम रेडी कर लेंगे। हमने नाश्ता रेडी कर लिया, पहले से ही बना के रखेंगे तो प्रॉब्लम नहीं होगा। इधर हमने ऑयल को अच्छे से गर्म कर लिया है, गैस को मीडियम फ्लेम पे कर दिया है और एक एक करके हम नाश्ते को इसमें डाल देंगे। और मीडियम फ्लेम पे ही गैस करके सेकना है। ऑयल भी हमें ज़्यादा नहीं लेना है, थोड़ा कम ऑयल लेना है, तो इससे क्या होता है अच्छे से सेक कर रेडी हो जाते हैं। अभी हम इनको पलट देते हैं, बहुत ही अच्छा इनका कलर आया है गोल्डन ब्राउन। इनको मीडियम फ्लेम पे ही अच्छे से सेकना है, क्योंकि अंदर तक ही अच्छे तक सेक सकें, कच्चे ना रहे अंदर तक, ऐसे हमें सेक के रेडी कर लेना है। बहुत ही प्यारा इनका कलर आ गया है। और नाश्ते को अभी हम निकाल लेते हैं बाहर।
कितना अच्छा क्रिस्पी नाश्ता हमारा सिका हुआ ना, एकदम झटपट से ये नाश्ता बनकर रेडी हो जाता है। खाने में तो टेस्टी लाजवाब है इसका, एक बार ज़रूर बना के देखना। दूसरा वाला भी नाश्ता इसी तरीके से सेम हम सेक लेंगे। इधर हमारा सारा नाश्ता बनकर रेडी हो गया है। अभी इसको हम सर्व कर लेते हैं। आप इसे सॉस के साथ, चाय के साथ, किसी के साथ भी, अचार के साथ भी इंजॉय कर सकते हो। ये नाश्ता बहुत अच्छा लगने वाला है, आप लोग एक बार ज़रूर बना के देखना, आपको ये बहुत पसंद लगने वाला है। और बहुत ही कम टाइम में ये बनकर, सबसे इसकी बड़ी बात क्या है ना, ये बहुत कम टाइम में नाश्ता बनकर रेडी होता है, ज़्यादा प्रॉब्लम भी नहीं होता है इसको बनाने में। बहुत ही क्रिस्पी नाश्ता ये बनकर रेडी होता है, अंदर से भी और ज़्यादा लाजवाब लगता है। अगर रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक कर देना। Thank for watching, मिलते हैं आप।